हाय friends, best business nb channel पर आप सभी का स्वागत है। आज के वीडियो में हम आपको बटेर के अंडों की हैचिंग किस तरह से की जाती है ये बताने वाले हैं, इसीलिए आप इस वीडियो को पूरा अंत तक ज़रूर देखना। जैसा कि आप देख सकते हो दोस्तों, ये हमारा पुराना incubator है। इसमें हमने नीचे पेपर बिछाया हुआ है और ह्यूमिडिटी बनाने के लिए पानी भी एक चूड़ी वाले बॉक्स में रख दिया है। फैन है दोस्तों, दो लाइट लगे हुए हीट बनाने के लिए, सेंसर लगा हुआ है और उजाले के लिए एलईडी लाइट लगी हुई है। हमारे पास ज़्यादा तो बटेर के अंडे नहीं है क्योंकि हमारे एरिया में बटेर बहुत कम चलता है, फिर भी हमको एक जगह से चौवालीस अंडे मिले हैं दोस्तों। उन पर लगा हुआ बैक्टीरिया पूरी तरह से ख़त्म करने के लिए, उनको साफ़ करने के लिए फ़िलहाल मैं सैनिटाइज़र का इस्तेमाल कर रहा हूँ। आप सैनिटाइज़र हो गया, एंटीसेप्टिक हो गया या फिर कोई भी बैक्टीरिया नाशक का इस्तेमाल कर सकते हो। आपने बाजू में अभी देखा हमारे पास बैकअप के लिए इन्वर्टर भी लगा हुआ है और इन सभी अंडों को हम अभी फ़िलहाल incubator के अंदर रखते हैं। क्या है दोस्तों, मैंने पहले ही बोला हमारे यहाँ पे बटर चलता नहीं है ज़्यादा, मार्केट नहीं है उसका। हमारे एक दोस्त ने बटेर के चूज़े लाए थे बाहर से और उन्होंने अब भी अब भी अंडे देना शुरू किया है और हमने वही ताज़े ताज़े अंडे उसके पास से उठा लिए। इसमें थोड़ा फर्टिलाइज अंडों की जो संख्या है वो कम रहने वाली है क्योंकि जो भी ताज़े ताज़े अंडे होते हैं दोस्तों वो ज़्यादा फर्टिलाइज नहीं होते। फिर भी हम इनकी हैचिंग करके देख रहे हैं और साथ में जगह बच रही है करके दोस्तों मैं कुछ मुर्गी के अंडे भी इसी incubator के अंदर डाला हूँ। मुर्गी के अंडों को पूरे 21 दिन लगेंगे और बटेर के अंडों को 17 दिन लगेंगे। जी हाँ दोस्तों, और इनको दिन में तीन बार, कम से कम तीन बार आपको हाथ से रोटेट करना है। रोटेट करने के लिए आप इस तरह से अंडों के ऊपर हाथ भी घुमा सकते हो। दिन में तीन बार, चार बार आप हर दो घंटे बाद भी अंडों को रोटेट कर सकते हो। फिलहाल quail के एग्स को यानी बटेर के एग्स को हम चौदह दिन तक हिलाएँगे और मुर्गी के अंडों को हम अठारह दिन तक हिलाएँगे दोस्तों। और incubator के अंदर हैचिंग टेम्परेचर होता है दोस्तों सैंतीस पॉइंट सात, जी हाँ three seven point seven hatching temperature. यही आपको कंटिन्यू रखना होगा, उसके लिए आप कोई भी कंट्रोलर यूज़ कर सकते हो। हमारे इस incubator को छोटा बारह ज़ीरो नौ कंट्रोलर लगा हुआ है, आप देख सकते हो। अभी हीट बनाने वाले लाइट अंदर से शुरू है और ये जो होल बताया ये अंदर ऑक्सीजन के लिए होता है दोस्तों। अगर आपके incubator को ऑक्सीजन के लिए होल नहीं है तो आपका incubator पूरी तरह से सही नहीं बनेगा। आप देख रहे हो टेम्परेचर बढ़ते जा रहा है, जैसे 37.7 हो जाएगा दोस्तों, हीट बनाने वाली लाइट जो है वो अपने आप ऑफ हो जाएगी। जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हो लाइट ऑफ हो चुकी है, सिर्फ ब्लू कलर की एलईडी लाइट ही शुरू है दोस्तों। बस यही सिलसिला चलता रहेगा दोस्तों पूरे चौदह दिन तक बटेर के अंडों के लिए।
टेम्परेचर कंट्रोलर मैनेज करेगा और आपको इसके अंदर पानी ख़त्म नहीं होना चाहिए, इसका ध्यान देना है और अंडों को दिन में तीन बार रोटेट करना है। जी हाँ दोस्तों, अब मिलते हैं चौदह दिन बाद। ये देखिए दोस्तों, चौदह दिन पूरे हो चुके हैं, इसीलिए दोस्तों अब हम अंडों को तो नहीं हिलाएंगे, लेकिन बार बार incubator को खोलना भी नहीं है। और chicken के यानी मुर्गी के अंडों के लिए हमें incubator को खोलना पड़ता था करके दोस्तों हमने मुर्गी के अंडे अभी फ़िलहाल बाहर निकाल लिए। अभी फ़िलहाल incubator के अंदर बटेर का ही अंडा रखा हुआ है। तो ये जो अंडे हैं दोस्तों, अभी मैं मेरे पास एक एक्स्ट्रा incubator है तो उसमें डाल दूंगा chicken के अंडे, ताकि मैं उनको उधर रोटेट कर सकूं। और इस पूरे प्रोसेस को तीन चार मिनट हो चुके हैं दोस्तों, इस कारण इसके अंदर जो बनी हुई ह्यूमिडिटी है वो पूरी तरह से लॉस हो गई है करके मैं पानी में थोड़ा गर्म पानी डाल देता हूँ, ताकि ह्यूमिडिटी तो हमें बढ़ानी होती है चौदह दिन के बाद, लेकिन उसे बढ़ाने के लिए हम गर्म पानी का इस्तेमाल कर रहे हैं दोस्तों। और अभी फ़िलहाल हमने ढक्कन लगा दिया है। अब हम बार बार इस incubator को खोलेंगे नहीं, टेम्परेचर वही रहेगा थर्टी सेवन पॉइंट सेवन। आप देख सकते हो दोस्तों, आज सोलह दिन हो चुके हैं, सुबह का समय है और एक बटेर का चूज़ा अंडे से बाहर आ चुका है। आप देख सकते हो एक चूज़ा अंडे से बाहर निकल चुका है। और ये चूज़ा जिस अंडे से निकला है दोस्तों, वो ये वाला अंडा है दोस्तों, जिस पे आप क्रैक देख रहे हो। बटेर के अंडों पे काले जो डॉट होते हैं दोस्तों, उस कारण कौन सा अंडा क्रैक हुआ है, किसने अंदर से चोच मारी है, ये थोड़ा पहचानना मुश्किल होता है। फिर भी इस एक अंडे पे दोस्तों थोड़ा सा हल्का सा क्रैक दिख रहा है, शायद एक आध घंटे में इसमें से भी चूज़ा बाहर आ जाएगा। आप चौदह दिन के बाद जब भी incubator खोलोगे तो उसके अंदर ह्यूमिडिटी कम ना हो, इसका ध्यान देना। अभी फ़िलहाल एक ही चूज़ा निकला है दोस्तों और दूसरा निकलने वाला है। आप चूज़ा देख सकते हो, ये चूज़े थोड़े नाजुक होते हैं और छोटी भी साइज़ में होते हैं। जी हाँ दोस्तों, बहुत छोटे होते हैं और नाजुक होते हैं। दोस्तों सत्रहवां दिन सुबह का समय, जी हाँ दोस्तों, और आप देख सकते हो बाकी समय तो मैं शूटिंग नहीं कर पाया, लेकिन फ़िलहाल बीस इक्कीस चूज़ों के करीब करीब, जी हाँ दोस्तों, अंदाज़ा लगाना मुश्किल है क्योंकि ये जो चूज़े हैं वो हाथ लगाने के बाद में दौड़ते बहुत है दोस्तों, इसीलिए कम से कम बीस इक्कीस नहीं लेकिन सत्रह अठारह चूज़े तो अभी फ़िलहाल बाहर आ ही चुके हैं। जब तक इन अंडों को बाहर नहीं निकाला जाएगा दोस्तों, परफेक्ट गिन नहीं सकते कि कितना चूज़ा निकला है। और उसमें का एक चूज़े का एक पैर थो, थोड़ा वीक भी है दोस्तों, एक चूज़ा लंगड़ा भी निकला हुआ है। आप देख सकते हो जो चूज़े शुरू में निकले हैं वो पूरी तरह से उन्होंने दौड़ना शुरू कर दिया है, इसलिए इनकी गिनती करना incubator के अंदर पॉसिबल नहीं।
सत्रहवा दिन रात का समय चल रहा है दोस्तों। वैसे हमने सुबह से ही इसके अंदर इनको पीने के लिए पानी लगा दिया था और उस पानी में वो ना भीगे करके दोस्तों उस थोड़े से ढक्कन में हमने फतरे भी डाले थे ताकि चूज़े ना भीगे। पीने के लिए और पानी और खाने के लिए दाना तो हमने सुबह ही लगा दिया था और अभी फ़िलहाल हम राह देख रहे हैं कि बाकी अंडों से चूज़े निकल जाए, क्योंकि मैंने पहले ही बोला दोस्तों ये जो शुरुआती अंडे होते हैं वो मुर्गी के रहे कि बटेर के रहे, उनमें थोड़ा फर्टिलाइज होने का जो परसेंटेज होता है वो बहुत कम होता है। जी हाँ दोस्तों, वो पूरी तरह से फर्टिलाइज रहेंगे यह ज़रूरी नहीं है, इसलिए हमने ये जो बटेर का चूज़ा डाला था ये पूरी तरह से फर्टिलाइज नहीं होगा करके दोस्तों हमारा रिजल्ट थोड़ा कम आया है। अभी फ़िलहाल शायद आधे के करीब करीब चूज़ा निकल चुका है। और जब भी हम incubator को खोल रहे हैं दोस्तों, उस पानी में पानी बैठा तो ठीक है, नहीं तो उस पानी में का पानी थोड़ा निकाल के बाहर फेंक रहे हैं और उसके अंदर थोड़ा गुनगुना नीम गर्म पानी डाल रहे हैं। आप देख सकते हो इनको दाना और पानी अंदर ही दिया जा रहा है दोस्तों, ताकि इनकी ग्रोथ हो सके। बटेर के चूज़ों को आपको incubator के बाहर यानी निकलने के बाद दो दिन तो निकालना ही नहीं है, क्योंकि यह चूज़े बहुत ही नाजुक होते हैं। इस कारण दोस्तों हम इन्हें बाहर Brooding में अच्छी तरह से टेम्परेचर नहीं दे सकते, इसलिए इनको दो दिन वही टेम्परेचर में अंदर ही रहने देना चाहिए। आप देख सकते हो आज का अठारहवां दिन है दोस्तों, और अभी हमारा जो राह देखने का जो समय था वो ख़त्म हो चुका है। जितने निकल गए उतने निकल गए दोस्तों, बाकी अंडों को अनफर्टिलाइज समझ के अभी हम बाहर निकाल रहे हैं दोस्तों। अभी जैसे ही हम बचे हुए अंडों की गिनती करेंगे, अभी तो फ़िलहाल हम जिन अंडों में से चूज़े निकले हैं वही इकट्ठा कर रहे हैं। अभी फ़िलहाल हम जो अंडों में से चूज़े नहीं निकले उनकी गिनती करेंगे और उस पर से हमें पता चलेगा कि हमारे चूज़े कितने निकले हुए। हमने इस incubator के अंदर दोस्तों बटेर के चौवालीस अंडे रखे थे, उसमें के उन्नीस अंडों में से चूज़ा नहीं निकला है, यानी पच्चीस चूज़े हमारे बाहर आ चुके हैं। पच्चीस चूज़ों में दोस्तों एक लंगड़ा है और दो निकलने के बाद बाहर आके स्वस्थ होके भी मर गए। जी हाँ दोस्तों, हमारे दो चूज़े मर चुके हैं, एक पानी में डूब के मरा और एक को पता नहीं क्या हुआ था। फिर भी दोस्तों हमारे 25 चूज़े निकले, यानी लगभग हमारा 60 परसेंट के ऊपर रिजल्ट आया दोस्तों। नए अंडे होकर भी रिजल्ट ठीक है। आप भी इस तरह से बटेर के अंडों की हैचिंग कर सकते हो और अपने बटर घर पे ही तैयार कर सकते हो अगर आपके पास किसी तरह का कोई incubator है तो। और अगर आपके पास incubator नहीं है तो चैनल पर वीडियो देख के आप incubator बनाना सीख सकते हो और उसका इस्तेमाल कर सकते हो। अगर आपको बना बनाया कंप्लीट रेडीमेड incubator चाहिए तो बटेर के अंडों के लिए सौ अंडों का incubator मात्र तीन हज़ार रुपये का आता है।
250 अंडों का incubator मात्र तीन हज़ार आठ सौ रुपये में आता है ऑल इंडिया होम डिलीवरी के लिए। यह incubator आप हमसे भी परचेस कर सकते हो। अगर incubator परचेस करना है तो डिस्क्रिप्शन में नंबर दिया हुआ है, आप हमें सुबह 11 बजे से लेकर शाम को 6 बजे तक कभी भी कॉल कर सकते हो। हम ऑल इंडिया होम डिलीवरी करवाते हैं, लेकिन हमारे पास कैश ऑन डिलीवरी अवेलेबल नहीं है। करके पेमेंट आपको बैंक अकाउंट में पहले देना होगा, उसके बाद कुरियर से आपका होम डिलीवरी करवाया जाएगा। वीडियो को लाइक करके शेयर ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।